हरे कृष्णा, राधे राधे। कैसे हैं आप सब लोग? आशा करती हूँ सब लोग बहुत अच्छे हैं। आज के वीडियो में हम देखेंगे प्रदोष व्रत की पूजा विधि। प्रदोष व्रत महीने में दो बार आता है। त्रयोदशी के दिन प्रदोष व्रत की पूजा की जाती है। प्रदोष व्रत प्रदोष काल में यानी कि शाम के समय भगवान शिव जी तथा उनकी सपरिवार पूजा होती है। बहुत सारे मनोकामनाओं को पूर्ण करने के लिए, रोग व्याधि आदि से मुक्त होने के लिए और ऐसे कई सारे चीज़ें हैं जो हमारे भाग्य से परे है, लेकिन फिर भी हम उस चीज़ को अचीव करना चाहते हैं तो उसके लिए भगवान शिव जी की आराधना की जाती है। जो हमारे भाग्य में नहीं भी है वो भी देने का क्षमता अगर किसी के पास है तो भगवान शिव जी के पास है। महाकाल है, त्रिकालदर्शी है। तो देखिए प्रदोष व्रत में सबसे पहले आपको एक चौकी बिछा लेनी है और उसके ऊपर सफ़ेद कपड़े लगानी है। सफ़ेद चीज़ें जो होती है भगवान शिव जी को बहुत प्रिय होती है। फिर हम धूप और दीप प्रज्वलित करेंगे, तिल की तेल का या तो फिर घी का दीपक का प्रज्वलित कर सकते हैं। दीपक को और भगवान शिव जी के लिए, भगवान गणेश जी के लिए हम चावल का आसन लगाएंगे। और इसके बाद जो भी आपके पास स्नान पात्र है जिसमें आप भगवान जी का स्नान करवाते हैं, उसी स्नान पात्र के ऊपर आप चाहे तो एक चंदन का टीका लगा लीजिए, या तो फिर रोली कुमकुम का टीका लगा लीजिए, या तो फिर आप जो है ना सिंपल एक स्वास्तिक बना सकते हैं, ओम लिख सकते हैं। कहने का मतलब है थोड़ी सी थाली को भव्य बना लीजिए। और उसके बाद आपके पास जो गणेश जी है उनकी स्नान श्रृंगार करेंगे हम। अगर आपके पास गणेश जी की मूर्ति नहीं है तो आप सिंपली एक सुपारी ले लीजिए, उसमें कले कलावा लपेटिए और गणेश जी के स्वरूप मान के उनकी स्थापना करें। फिर भाव का स्नान कराए। कलावा लपेट के गणेश जी के इस तरह से स्नान नहीं होती है। तो सबसे पहले हमने शुद्ध जल से स्नान कराया, फिर थोड़ी सी दूध से स्नान कराया और उसके बाद फिर से शुद्धिकरण स्नान यानी कि शुद्ध जल से स्नान कराया। पिछले पूजा में जो भी कुमकुम हल्दी आपका लगा हुआ है उन सभी चीज़ों को अच्छी तरह से पोंछ के साफ करके फिर अंग पसंद करके हम भगवान गणेश जी को विराजमान करेंगे। तो देखिए भगवान गणेश जी को विराजमान करने के बाद सबसे पहले हम उनको वस्त्र चढ़ाएंगे और उसके बाद हम जनेऊ चढ़ाएंगे। भगवान गणेश जी को पीला जनेऊ चढ़ता है तो आप कोशिश करें पीला जनेऊ चढ़ाने के लिए। इसके बाद हम अष्टगंधा तिलक करेंगे। आप चाहे तो हल्दी कुमकुम अष्टगंधा से चंदन से तिलक कर सकते हैं। इसके बाद गणेश जी को कोई लाल फूल अगर आपके पास है तो लाल फूल चढ़ा दीजिए, गुड़हल के फूल है तो गुड़हल का फूल चढ़ाए और दुर्वा घास है तो 21 दुर्वा के घास चढ़ाए। इसके बाद देखिए थोड़ी सी आप धूप दीप कर लेंगे और थाली को जो जल है किसी पौधे में आप डाल दीजिए, तुलसी में मत डालिए, बाकी कोई पौधे में डाल दीजिए। अच्छी तरह से थाली को धो के फिर तैयार कीजिए। फिर इसके बाद हम भगवान जी की सेवा करेंगे यानी कि भगवान शिव जी की पूजा करेंगे, स्नान कराएंगे। सबसे पहले जो भगवान शिव जी की पूजा में स्नान अति अभिषेक जिसे कहते हैं अति अवश्य होता है। तो सबसे पहले देखिए आसन लगा लिया हमने, भगवान शिव जी को जो शुद्ध जल है गंगा जल से सबसे पहले स्नान कराएंगे। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय इस मंत्र के साथ। लोटा में थोड़ी सी दूध लिया है, इसमें थोड़ी सी हमने जल मिक्स किया है और थोड़ा सा हमने चीनी दिया है।
भगवान शिव जी की अलग अलग चीज़ों से अभिषेक करने से अलग अलग मनोकामनाओं का पूर्ण होता, पूर्ण होती है। तो आपका जो भी मनोकामना है आप उस हिसाब से भगवान की अभिषेक करवा सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे कच्चे दूध से मैंने अभिषेक किया है। समस्त प्रकार की मनोकामनाओं को पूर्ण करने के लिए आप पंचामृत स्नान करा सकते हैं। स्नान होने के बाद शुद्धिकरण स्नान कराए और भगवान शिव जी की जो शिवलिंग है उनको अच्छी तरह से पोंछ के फिर तैयार कर लीजिए। भगवान को जितने अच्छे से आप रखेंगे भगवान आपको उतने अच्छे से रखेंगे, ऐसा मेरा विश्वास है। बाकी आप क्या सोचते हो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। उनके जो आसन है, आसन को भी मैंने अच्छी तरह से पोंछ लिया, साफ़ कर लिया। और इसके बाद भगवान शिव जी की जो शिवलिंग है इनको हम इत्र सेवा देंगे। भगवान शिव जी को इत्र सेवा देने से सभी प्रकार की मनोकामनाओं का पूर्ण होते आता है। तो देखिए ऐसा नहीं कि आज इत्र सेवा दिया और कल मनोकामना पूर्ण हो जाता है, लेकिन एक अभ्यास होता है। अगर आप मन में दृढ़ संकल्प होके विश्वास लेके कुछ चीज़ें करते हैं, कोई एक छोटा सा भी नियम ले लेते हैं तो ज़रूर वो आपको अपनी फल दिखाती है, ऐसा मेरा विश्वास है। तो भगवान शिव जी की इत्र सेवा देने के बाद कितना प्यारा लग रहा है हमारे शिव जी। और फिर उनको हम आसन में विराजमान कर लेंगे। ठीक है, चाहे तो आप गणेश जी को भी इसी तरह से इत्र सेवा दे सकते हैं। तो इत्र सेवा देने के बाद आप अब जो है ना हम भगवान का त्रिपुंड बनाएंगे। त्रिपुंड बनाने के लिए कैसे बनाया जाता है, तो देखिए त्रिपुंड बनाने के लिए तीन उंगलियों का मेनली यूज़ किया जाता है और उसी से त्रिपुंड बनाया जाता है। तो इसी तरह से जो है ना, लेकिन हमारे घर में जो शिवलिंग रहते हैं ये बहुत छोटे होते हैं, तो यहाँ पे तीन उंगली से त्रिपुंड बनाना संभव नहीं हो पाता है। तो इसी तरह से हमें किसी छोटी सी पतली सी चीज़ की मदद से इस तरह से त्रिपुंड हमें बनाना चाहिए। तो हमने अपने भगवान का त्रिपुंड बना लिया है। आशा करती हूँ आप लोगों को अच्छा लगा है। थोड़ी सी स्फटिक के बना हुआ है तो इसीलिए थोड़ा सा जो है ना देखने में क्लियर, बहुत ज़्यादा क्लियर है, इसीलिए दिखते नहीं है अच्छी तरह से। इसके बाद हम भगवान को वस्त्र चढ़ाएंगे। सर्प भगवान को भी हमने तिलक कर दिया था, आपने देखा होगा। और फिर जो सफ़ेद जेनोई है वो भगवान शिव जी को चढ़ाया जाता है। अच्छा, पूजा के बाद पूछते हैं वो आप लोग कि इस जेनोई का क्या करना है, तो आपके घर में अगर कोई जेनोई धारण करते हैं तो आप उनको दे सकते हैं, वो पहन लेंगे। और अगर नहीं तो किसी भी पंडित जी को आप दे सकते हैं इस जेनोई को, या तो फिर आपके अगर कोई भी देने के लिए कोई भी नहीं है तो आप जल प्रवाहित भी कर सकते हैं। भगवान शिव जी की विशेष अलंकार है रुद्राक्ष की माला, अगर आपके पास है तो आप भगवान शिव जी को ज़रूर चढ़ाएं, बहुत प्रिय होते हैं। इसके बाद देखिए पूजा थाली में मैंने आपको दिखाया क्या क्या सामान है, तो जो यूज़ हो गया मेरा वो मैंने साइड में करती हूँ। चंदन, भस्म और गुलाल, साथ में तिल और अष्टगंधा, इन सामान को मैंने रखा है और इन सभी चीज़ों को हमें भगवान शिव जी के ऊपर चढ़ाना है। तो आप चाहे तो थोड़ा-थोड़ा करके शिव जी के ऊपर चढ़ा सकते हैं, या तो आप इस तरह से एक ही फूल में थोड़ा सा लगा के आप भगवान शिव जी को चढ़ा सकते हैं। आबीर, गुलाल, चंदन, भस्म भगवान को बहुत प्रिय होते हैं, तो आप ज़रूर चढ़ाएं।
भगवान शिव जी की पूजा में कभी भी हल्दी और कुमकुम का व्यवहार ना करें, क्योंकि पुरुष तत्व का प्रतीक माना जाता है भगवान शिव जी, तो इसीलिए कभी भी हल्दी कुमकुम का यूज़ नहीं किया जाता है। इसके बाद हम धूप दिखाएंगे, दीप दिखाएंगे। अगर आपने अखंड दीपक का स्थापना किया है तो उस दीपक को मत हिलाइए, और अगर सिर्फ पूजा के टाइम तक जलने वाले एक नॉर्मल सा दीपक का आपने स्थापना किया है तो उसी से आप आरती कर सकते हैं। इसके बाद देखिए हम फूलों से भगवान को सजाएंगे। पंचोपचार पूजा में सबसे पहले सुगंधी आता है, जिसमें चंदन, इत्र इत्यादि आता है। इसके बाद फूल चढ़ाया जाता है, फिर धूप दिखाया जाता है, फिर दीप दिखाया जाता है, उसके बाद भगवान को नैवेद्य चढ़ाया जाता है। तो इसी तरह से पंचोपचार पूजा होती है। तो अगर आपके पास समी के पत्ते हैं तो ज़रूर चढ़ाए, बेलपत्र है तो ज़रूर चढ़ाए। देखिए मेरे पास एक बेलपत्र है, तो इसका जो पीछे का जो लास्ट का जो गांठ होता है जहाँ से जॉइंट रहता है, तो इस गांठ को आप तोड़ लीजिए, थोड़ी सी चंदन ज़रूर लगा दीजिए और भगवान शिव जी के ऊपर इस तरह से उल्टा चढ़ाइए। तो मेरे जो विग्रह है बहुत छोटा सा है, तो इसके ऊपर उल्टा जो है ना ये नहीं रह रहा है, तो मैं ये साइड में रख दूँगी। अगर आपके यहाँ पे रह जा रहा है या पत्ते थोड़ी नरम और छोटा होता है तो अच्छे से रह जाता है। इसके बाद हम भगवान को नैवेद्य चढ़ाएंगे। तो जो भी मौसमी फल है वो चढ़ा सकते हैं आप, चाहे तो आटे का चूरमा बना सकते हैं, सफ़ेद मिठाई, दूध, खीर की भोग चढ़ा सकते हैं। ठीक है, जैसे ही हमने भोग चढ़ाया वैसे ही हमें थोड़ा सा जल भी चढ़ाना है, क्योंकि हम जब भी किसी को खाना देते हैं, खुद खाना खाते हैं तो हम जल पीते हैं। इसके बाद जो है ना थोड़ा सा हम दक्षिणा चढ़ाएंगे, तो जितनी भी दक्षिणा आप दे सकते हैं। पूजा में जो रही कमियों की वजह से हमें थोड़ी सी दक्षिणा ज़रूर चढ़ानी चाहिए। आप अगर उसी दिन किसी को नहीं दे पा रहे तो कोई बात नहीं, आप एक जगह पे जमा कर लीजिए और जब भी देना का मौका आए आप सारी दक्षिणा एक साथ दान कर सकते हैं। दान बहुत अच्छा माना जाता है, दान करने से कई सारे पापों से हमें मुक्ति मिलती है। इसके बाद हम कपूर की आरती करेंगे, तो सबसे पहले गणेश जी की आरती करेंगे। अगर आपको आरती आती है तो गा लीजिए, नहीं तो बुक पढ़ के भी कर सकते हैं, और नहीं तो कहीं पर आप लगा लीजिए आरती मोबाइल पे और फिर आरती कर सकते हैं। फिर भगवान शिव जी की कर्पूर गौरम आरती भी आप कर सकते हैं। तो इस तरह से देखिए बहुत ही सरल उपाय से हमें पूजा करनी है। आरती के बाद तीन बार हम जल का आचमनी कर लेंगे, इससे आरती को शांत करना कहते हैं। हाथ जोड़ करके हम जरूर क्षमा प्रार्थी होंगे कि हे भगवान, जो भी हमसे गलती हो गई है, देखिए हम इंसान हैं, कितने भी अच्छे से कितने भी दिल से पूजा करें, कुछ ना कुछ गलतियाँ हमसे ज़रूर होती है, तो उस गलती के लिए हमें माफ़ करे, हमें छोटे बच्चे समझ के हमें माफ़ कर दे, आपके ही बच्चे हैं हम, आप, आप ही हमारे गति हो। तो इसी तरह से भगवान शिव जी से माफ़ी मांगते हुए हम इस पूजा को संपूर्ण करेंगे। अगर प्रदोष व्रत की व्रत कथा का बुक आपके पास है या कोई भी सोर्स है तो आप ज़रूर व्रत कथा भी पढ़ लीजिए। शाम के समय आपको चौकी नहीं हटानी है, पूजा के बाद चौकी ऐसे ही रहने दीजिए।
अगले दिन सुबह स्नान आदि करके भगवान शिव जी की पूजा आरती भोग लगाने के बाद उनको दोबारा अपने अपने मंदिर में स्थापित कर सकते हैं। तो आज की पूजा विधि आप लोगों को कैसे लगा ज़रूर बताना। अगर कुछ भी पसंद आया है तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके रखना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं एक और नया वीडियो के साथ, तब तक के लिए सभी लोगों को हरे कृष्णा, राधे राधे।